जैन जैवार दोस्तों वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना जिन्होंने सब कुछ कर दिया और शेयर करना जरूर ना भूलना अब देखो बांगला टाइगर छा गए हैं और नागिन दांस इनकी छाती पर कड़के ही रहेंगे वह या देखो नागिन दांस क् लिखके ले लो कल तो होना ही है चाहिए सीरीज वंजीरों से हो जाए कुद्रत का निजाम चलता रहा तो वंजीरों से हो जाएगी अगर जो कि शिवानी ने बोला तीस ओर तीस ओर मैक्स कह रहा हूं मैक्स गलती से इनको सिर्फ बीस ओर भी मिल गया ना लगातर फ्लो में बीस ओर में भी ये पाकिस्ताम के बड़े से बड़े एल लगा दें ऐसे ठोकने ना इनको के जिंद्गी भर इनको याद रहेगा के नशीन शाह चाहिन शाह फ्री दोगो बिठाने का डिसीजन और घंटे के किंग बाबर गोबर आजम डिस्ट मिन को खिलाने का डिसीजन ब बाबर आजम का कि कल की वीडियो में मैंने क्या बोला था डेड़ सो मैक्सिमम दोस्तों पाकिस्तान बहुत अच्छा खिल गई तो दोस्तों मैंने बोला था इस से उपन नहीं जाएगी और वही हुआ सके बीच में ही रुक गई है फिर भी मैं ये एक उमद देखो बांगल बाबर आजम के अंदर घुसने वाला तंबू में बंबू वह बांगलादेश का होना ही होना है कि दखो सिंपल सा फंडा है बाबर आजम ने क्या किया इस सीरीज में क्यों उसको बैक टू बैक खिलाए गया नशीन शाह शाह फ्रीदी ने ऐसा क्या गुना कर दिया कि उनको भी पता है बाबर आजम को दुबारा नहीं मिलती तो उनका नमबर आ सकता है यह सिनारियों चलता है अगर शान मसूद की बात की जाए तो वह भी कोई खास कैप्टन सी के रंगनी दिख रहे और ऐसे पिचेज पे जहां रावल पिंडी पाकिस्तान का गड़ है जमीन है वह हानी यह बंद अपनी ऍसक्तारा पांध के लिए बंक आपनी वह नहीं रहे पेल रहे हैं यह इतिहास इनके बाप दादा तो भी जिन्दा है जो पो किस्तार कंच ऑंदे के दो मैच बस हाथ ऐसे थे बाकिस्तान की सैट से बस हाथ ऐसे थे बांगलादेश की सैट से मुझे लगता थोड़े से हाथ कम पड़ गए और मैं कहता हूं बांगलादेश की जितने भी भाई है ना हाथ उठा दो क्योंकि कुद्रत का निजाम इनी की तरब यह चेंज होगा तीस आपसलिटली मजा पूरा आ रहा है लेकिन यार वेदर सिचुएशन यहां मारे राहूल महेश्वरी नए व्यूवर आये है उनका मेसिज आये वो पूर्रे वो पूर्रे वोट इस पी चीज में है बैड न्यूस है क्योंकि अभी बारिश हो रही है थंडर लाइटनिंग हो यह काफी तेज बारिश हो रही है मुझे तो ऐसा लग रहा है रात को इस टीम में जाके बाबर आजम या यह कोई अब्दुल्ला शफीक वफीक जाके इन्होंने जो वो पिच का कवर है ना वो ही थोड़ा सा सदक देना है कि वहीं पिच गिली हो जाए खेल हो ही न पाए य पाकिस्तानी यह कुछ भी सोच सकते हैं मतलब स्पेशली पाकिस्तान क्रिकेट टीम के लिए तो देखिए जादा कुछ होने नहीं वाला सब को पता है कि धाई दिन में बांगलादेश जो है वो खा गया पाकिस्तान को ठीक है रेन रेन यह जो बचा के रखी है इनको आज पाकिस्तान बें बांगलादेश ने एक सेशन रेन खा गया फर्स दे जो है वो भी रेन खा गया कल भी अगर रेन खा जाएगा तो भाई धाई दिन का खेल में भागलादेश ने एक सल्यूट शिट पॉट कर दिया जो रावल पिंडी के ग्राउंड में तो भाई अब यह 1-0 से हारे, 2-0 से हारे, यही कंडिशन है, ऐसा कोई कंडिशन नहीं है कि 1-0 यह हो सकता है, तो पाकिस्तान बिल नॉट भी अबल टो सेव सीरीज लॉस यह तो गयारेंटीड है, अब बस यही देखता है कि भगवान जो भगवान तो नहीं, इनका कुदरत का निजाम जो है से बेटर ड्रो है, 2-0 से बेटर 1-0 है, सबकी यही थौट होगी, लेकिन मेरे हिसाब से मैच होना चाहिए, अगर देखिए, अगर पाकिस्तान को कहीं भी इंप्रूव्मेंट करनी है, जो होगी नहीं, जो हमें पता है होगी नहीं, लेकिन फिर भी अगर कई सार भी बनाने बंगलादेश से, तो भी कई है, फिर भी बज़ जाएंगे कि ठीक है, एक टेस्ट मैच हर गए, दूसरे में 26.6 कर दिया, तो मेरे हिसाब से तो ये, कल, कुदरत के निजान को, बंगलादेश को सपोर्ट करना चाहिए, और, यूनो, 30 ओवर मिलने चाहिए, किसी भी तरह ब पहला दिन वाइट वोष, सैक्डिन मैं को, धाई दिन का खेल वे, अगर उन्होंने पाकिस्तान के गले में हड़ी रा दिया है, फसा दिया है, उनके गले तक, हलक तक आ गया है, तो इससे ज़्यादा बैटर कुछ नहीं हो सकता, तो बंगला टाइगर तो भाई, च्छा ग मैच होते हैं, नाइट्स मैच होते हैं, अगर आपकी लाइट की कोई प्रोब्लम है, तो आप लाइट्स ओन करो, मैच को कंटीनूस करो, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि जमीन तो जहिसी बात है, भुकिनिंग नंगी कॉम की है, अब वो क्या कर दिया है, इनको पता है, अगर वो बैड लाइट करके स्टोप नहीं करते, कुछ होवर्स और मिलते, तो इसका मतलब यह है कि और दुलाई होती पाकिस्तान की और पाकिस्तान इस मैच को ओल्मोस्ट दवा चुका होता, कही ना कहीं, एमपायर्स, मैनेजमेंट, वहां इनको सपोर्ट कर रहा है, मेर पाकिस्तान की टीम, उस पर जाएगी और गिराएगी, कि पिच गीली हो जाए, किसी तरीके से, अगर थोड़ा सा मैच स्टार्ट होने के असार हो, तो उसको भी खतम करतो, क्योंकि देखो, रिस्क किसको है, इस्पेशली बंगलादेश को, बंगलादेश तो खुदी रिस्क ले ले लिए तही आ रहा है, अब जैसे भी तैसे करके, पाकिस्तान की आन बांग शान जूट हैं, बड़ मिल सकते हैं, अगर जैन्वनली गए एंपार्स, फिल्ड एंपार्स और ग्राउंट साप, तो पक्का मिल सकता है, अगर वो फेवर ही करेंगे, जैसे कि आज फेवर किया, फिर अलग बाद है, लेकि फिर दोनों सूर्तों में, बांगलादेश की तो बेशान है, मतलब और पाकिस्तान की तो बेस्ती होई गई है.